नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्ष और आप देख रहे हो Proactive Technical. और आज का ये वाला वीडियो एकदम खास होने वाला है क्योंकि आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं सैमसंग की सैमसंग गैलेक्सी Note Series को लेकर के। पहले बिल्कुल कंफर्म हो चुका था, काफी सारी हमें ऑफिशियल स्टेटमेंट भी देखने को मिली थी सैमसंग की तरफ से और सैमसंग ऑफिशियल्स की भी तरफ से कि जो सैमसंग की नोट सीरीज है वो डिसकंटिन्यू होने वाली है। साथ ही में उन्होंने रीजन भी बताया कि अच्छी सेल्स न होने की वजह से हम डिसकंटिन्यू करने वाले हैं अपनी नोट सीरीज को। दो हज़ार इक्कीस के अंदर हमें नोट सीरीज के अपकमिंग स्मार्टफोन्स देखने को नहीं मिलेंगे। लेकिन यहाँ पर जो सैमसंग का नया रोड मैप है दो हज़ार इक्कीस का जो उन्होंने रिवील किया है, उससे हमें लगभग ये कंफर्म देखने को मिल रहा है कि जो सैमसंग गैलेक्सी Note Series है वो डिसकंटिन्यू होने वाली नहीं है। अब से हमें और भी स्मार्टफोन देखने को मिलेंगे इसी नोट सीरीज के अंदर। हालांकि पहले डिसकंटिन्यू की काफी सारी रूमर्स भी हमें देखने को मिल रही थी और उसके बाद कंफर्मेशन आई तो लगभग एक डेढ़ महीने से ये कंफर्म सा हो चुका था कि सैमसंग अपनी नोट सीरीज को लेकर के नहीं आने वाला है, अगले नोट सीरीज के स्मार्टफोन देखने को नहीं मिलेंगे। लेकिन अब कंफर्म हो चुका है। साथ ही में सैमसंग के कुछ एक एम्प्लॉइज ने भी बताया है कि सैमसंग गैलेक्सी Note Series का जो अपकमिंग स्मार्टफोन है वो हमें देखने को मिलेगा। साथ ही में कुछ रेंडर्स लीक हुए हैं, कुछ इमेजेस लीक हुई हैं इसी सैमसंग गैलेक्सी Note Series के अपकमिंग स्मार्टफोन को लेकर के। और साथ ही में अगर हम बात करते हैं सैमसंग के दो हज़ार इक्कीस के रोड मैप के बारे में, तो यहाँ पर सैमसंग ने बताया कि जो हमारा मेन फोकस होने वाला है वो फोल्डिंग स्मार्टफोन के ऊपर होने वाला है। फ्यूचर में और सस्ते प्राइसेस पर हम फोल्डिंग स्मार्टफोन अवेलेबल कराएंगे। यहाँ पर जो दो हज़ार इक्कीस के अंदर अगर हम बात करते हैं, जो मोटो है सैमसंग का वो ये है कि एक हज़ार डॉलर के नीचे वाली प्राइस सेगमेंट पर फोल्डिंग स्मार्टफोन लेकर के आना। इस टाइम पर हमें सारे फोल्डिंग स्मार्टफोन लगभग एक लाख या उससे ऊपर की प्राइसिंग पर देखने को मिल रहे हैं, लेकिन ऐसे में सत्तर अस्सी हजार की प्राइसिंग पर अगर हमें फोल्डिंग स्मार्टफोन देखने को मिलेंगे तो ये काफी इंटरेस्टिंग कदम होगा। और सैमसंग की तरफ से अगर हमें सस्ते फोल्डिंग स्मार्टफोन देखने को मिलेंगे तो क्या ही कहने। और साथ ही में सैमसंग ने बताया कि जो एस पेन है उसको हम और ज्यादा डिवाइसेस में लेकर के आने वाले हैं, यानी कि ये सिर्फ नोट सीरीज तक सीमित नहीं रहेगा, और ज्यादा डिवाइसेस के अंदर ये आएगा। तो शायद से अब से हमें मिड रेंज स्मार्टफोन के अंदर बीस पच्चीस हजार वाले स्मार्टफोन के अंदर भी एस पेन देखने को मिल सकता है। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं सैमसंग की अपकमिंग इवेंट को लेकर के, तो यहाँ पर फोर्टीन्थ ऑफ जनवरी को शायद से हमें एक स्मार्टफोन लॉन्च देखने को मिल सकता है और यहाँ पर शायद नोट सीरीज हो सकती है या फिर एक फोल्डिंग स्मार्टफोन हो सकता है। और जो Samsung Galaxy G Fold three Lite हो सकता है या फिर जी फोल्ड लाइट के नाम से हमें एक स्मार्टफोन और देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों बस यही था आज वाली इस वीडियो के अंदर। उम्मीद करता हूं कि ये वाली वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को जरूर से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करना ना भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियोस लेकर के आता रहता हूँ।